हेलो गाइस, उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया। आज का जो हमारा वीडियो है ना, वो वीडियो थोड़ा सा पर्सनल होने वाला है। The most asked question on my YouTube channel is, sir आपकी post कौन सी है, आप post बताइए। उस मैंने हर एक बच्चे को कमेंट करके रिप्लाई किया, उसके बावजूद भी कहते हैं कि सर आप क्लियर post नहीं बताते। तो इसी टॉपिक पर मैं वीडियो लेकर आया हूँ और इसके पहले की मेरी जर्नी क्या थी वो भी मैं बताऊँगा। और कुछ बच्चे मुझसे कमेंट करके कह रहे हैं कि don't play with our emotions, you are not working in the Indian railway, you are fake. ऐसे बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आप फेक हो, आप रेलवे में जॉब नहीं करते, बच्चों के इमोशंस के साथ मत खेलो वगैरह वगैरह। तो उनका भी मैं डाउट क्लियर करूंगा, एक एक चीज़ बताऊंगा। और अभी भी अगर आपको लगता है कि मैं इमोशन से खेलता हूं तो you are not the you are not the right person to watch my video. क्यों आप लोग मेरे वीडियो देखते हो? मैं बिल्कुल भी किसी को uh, ये प्रेशराइज तो कर नहीं रहा कि आप मेरे वीडियो देखिए। यूट्यूब आपको ब्राउज फीचर में सजेस्ट कर रहा है, मत देखिए, स्किप करिए, है ना, इग्नोर कर दीजिए, डजेंट मैटर। बट आज मैं आपको रियलिटी और सच बताऊंगा। और इसके पहले भी मैंने जितना भी कंटेंट बनाया है, जितना भी लोगों को नॉलेज दिया है, सब ऑथेंटिक है और सही जानकारी मैं आपको देता हूँ और आगे भी देता रहूँगा। तो आज का जो वीडियो है कि सर आपकी post कौन सी है, तो सबसे पहले थोड़ा सा बैक जाते हैं कि मैं जो बोलता हूँ कि मैंने सात आठ साल पढ़ाया है, तो मैं आपको बताऊंगा। तो 2014 से लेकर 2022 तक, मतलब 2014 से 2021 तक बात करें तो सात साल मैंने खुद के कोचिंग सेंटर में पढ़ाया। मैं घर पे जहाँ मेरा होम टाउन है वहाँ पर मैं पढ़ाया हूँ। उसके बाद एक साल मैंने एक प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट में जॉब की है, जहाँ पर मेरे को छत्तीस हज़ार रुपये मिलते थे। लेकिन वहाँ मेरी मतलब मेरी अंडरस्टैंडिंग और कुछ गलतियों की वजह से, जो भी आपको समझना हो, मैंने उस नौकरी को लात मार दिया था, क्योंकि मैं वहाँ मतलब ये मान लो कि मैं नौकरी नहीं कर पाया वहाँ पर, ठीक है। अब उसके बाद अगर बात करें हुआ क्या कि जैसे ही कोरोना आता है तो कोरोना के बाद चीज़ें बिगड़ती हैं, जो स्टूडेंट्स की जो संख्या थी वो धीरे धीरे मेरे पास कम होने लगी और फिर प्रे, प्रेशर बढ़ने लगा कि अब तुम्हारा फ्यूचर क्या है, ठीक है। और ये आठ सालों के दौरान करीब 25 से 26 स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो मुझसे पढ़े हैं, मतलब उन्होंने कहीं पर कोचिंग नहीं ली और उनका गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन है और आज मुझसे ज़्यादा सैलरी पा रहे हैं या मुझसे पहले जॉब लगे हैं। उनके बाद मैं छब्बीसवें नंबर पर जॉब में लगा हूँ। तो 25 स्टूडेंट्स, मतलब मैंने स्टूडेंट्स तो बहुत सारे पढ़ाए, लेकिन जिनकी गवर्नमेंट जॉब लगी और मैं सिंगल पढ़ाने वाला था, मेरे साथ कोई भी पार्टनर नहीं था, मैं अकेला पढ़ाता था, ठीक है। तो ये मेरा अचीवमेंट कह लो या मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी थी जो मैंने अचीव किया, जो मेरी खुद की नौकरी से भी बढ़कर है। तो ये सब हुआ मेरी लाइफ में। कोरोना के बाद चीज़ें बिगड़ी। फिर देखिए मैंने स्टेशन मास्टर का फर्स्ट पेपर पास किया, उसके बाद मैंने फरीदाबाद हरियाणा गया, तो वहाँ पर मैंने स्टेशन मास्टर का साइको दिया, साइक सॉरी सेकंड पेपर दिया, स्टेशन मास्टर का साइको भी दिया, ठीक है। और एनटीपीसी में टाइपिंग भी दी, लेकिन दोनों में मेरे नंबर ज़्यादा नहीं थे तो मैं दोनों में बाहर हो गया। अब अगर हम बात करें कि हाँ, इसी दौरान पाँच जुलाई को, पाँच जुलाई 2022 को मुझे मेल आता है कि आप डी वी फोर के लिए डब्ल्यू सी आर जबलपुर से सेलेक्टेड सेलेक्टेड हैं group d के लिए। मैंने रनिंग और एग्ज़ाम पहले ही पास कर लिया था, लेकिन मैं फाइनल मेरिट में बाहर हुआ था। तो मैंने घर वालों को बताया, तो घर वालों ने बोला जब तक तुम्हारा एन टी पी सी और ये रिज़ल्ट नहीं आता तुम जाओ मेडिकल कराओ।
और ये जॉब कर लो, बाकी देखना आगे क्या होता है, अभी तुम्हारा उसमें फाइनल तो हुआ नहीं है। तो मैं गया, ठीक है। अब अभी भी जिसको भरोसा नहीं है तो डब्ल्यू सी आर जबलपुर की वेबसाइट खोलिए 2018 में, शायद सत्रहवां पैनल है, अगस्त दो हज़ार सत्रहवां पैनल है, आप पैनल खोलिएगा अठारह वाले, तो उसमें एक पैनल में केवल मेरा ही नाम है, अनिल सिंह राजपूत। तो आपको परेशान भी नहीं होना होगा, आप वो पैनल खोलेंगे ना, या मैं कम्युनिटी में शेयर कर दूंगा, तो उसमें मेरा पोस्ट कोड और नेम सब कुछ लिखा हुआ है। तो मेरा मेडिकल हुआ, मेडिकल में मुझे मैंने बता दिया कि मतलब मेरा स्टेशन मास्टर का साइको भी है, तो मुझे मेडिकल में सत्रह दिन परेशान किया गया। जबलपुर में मेरा सत्रह दिन मुझे रखा और उनतीस तारीख को मुझे छोड़ा और तीस जुलाई को मेरा साइको का एग्ज़ाम था, तो मैं वहीं से डायरेक्ट बस से साइको का एग्ज़ाम दिया। फिर भी मैंने साइको पास किया, बहुत गलत तरीके से वहाँ के डॉक्टर ने मुझे टॉर्चर किया। इसी दौरान मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस लर्न कर किया सत्रह अठारह दिनों में, वही मैं यूट्यूब चैनल के थ्रू आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। इसी दौरान मेरा नॉलेज बढ़ा, ठीक है। तो ये सब होने के बाद मुझे कोटा डिवीज़न अलॉट हुआ, मैंने जबलपुर भी डाला था, भोपाल भी डाला था, मुझे कोटा डिवीज़न अलॉट हुआ। कोटा डिवीज़न अलॉट होने के बाद क्या होता है, मुझे पोस्ट भी मिल गई, मैं कोटा डिवीज़न ज्वाइनिंग करने के लिए आया पच्चीस सितंबर को। पाँच छः दिन मुझे यहाँ रखा, यहाँ परेशान किया। उसके बाद एक अक्टूबर 2022 को मैंने अपनी लोकेशन पर कोटा डिवीज़न में मेरा एक स्टेशन है जहाँ पर मैंने ज्वाइन किया। अब मैं सारी चीज़ें खुल के क्यों नहीं बताता, अगर मैं आपको पर्सनल नंबर देने लगा तो आप लोग दिन भर फ़ोन करके परेशान करोगे, है ना, या फिर पर्सनल चीज़ें हर चीज़ शेयर करना एक यूट्यूबर के लिए सही नहीं है, ठीक है। तो मैं बिल्कुल फ्रॉड एम्प्लॉय बिल्कुल नहीं हूँ, मैं group d का ही एम्प्लॉय हूँ। पोस्ट भी अभी आपको आगे पता चल जाएगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। और ये सब होने के बावजूद मैंने मतलब अपना यूट्यूब चैनल मैं पहले से बना रहा था। आप पहले की वीडियो जाके देखेंगे तो पहले मैंने पढ़ाया भी है, लेकिन जहां मैंने देखा कि संविदा वर्ग तीन एमपी में वर्ग तीन टीचर की वैकेंसी आई थी, उसके लिए मैंने वीडियोस बनाए, लेकिन रिस्पॉन्स ठीक रहा। मैंने करीब नौ सौ वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स अचीव भी कर लिए थे। लेकिन फिर जैसे मैंने स्टेशन मास्टर का साइको दिया, रेलवे का रेलवे एनटीपीसी का एग्ज़ाम निकाला और रेलवे group d का मेडिकल दिया, तब मेरे चैनल को थोड़ा बूस्ट मिला और मेरे चैनल ने ग्रोथ करी और अभी भी मैं अपने चैनल पे काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर पोस्ट की बात करें तो मैंने सबसे ज़्यादा बात उठाई है Trackman के ऊपर। तो कल एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर आप, आपको गर्व से कहना चाहिए कि आप Trackman हैं, अगर आप Trackman इतना मोटिवेट करते हो और ख़ुद पोस्ट बताने में शर्म आ रही है। शर्म भाई बिल्कुल नहीं आ रही है। आप लोग अगर कॉमन सेंस लगाते, मैंने सबको रिप्लाई में कहा कि मैं इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में काम करता हूँ। अब इंजीनियर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की बहुत सारी पोस्ट है, ठीक है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट भी है, सिविल भी है, इलेक्ट्रिकल भी है। तो जो Trackman की पोस्ट है वो सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आती है, तो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में ही Trackman आता है, ठीक है। तो मैं जो हूँ अब कोटा डिवीज़न में मुझे भी Trackman की पोस्ट ही अलॉट हुई है, लेकिन मैंने कभी भी वीडियो अपने प्रोफेशन को पोस्ट के साथ रिलेट नहीं किया। कभी भी मैंने स्टेशन पर वीडियो नहीं बनाई या फिर बनाई है तो ठीक है, तो मैंने ये देखिए, ये जो कलर है, ये जो भगवा कलर, ये Trackman वाले लोग ही पहनते हैं ना, ये तो मेरा हाफ टी शर्ट पहले से था, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैं Trackman की post पे काम करता हूं, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। ये मैंने मेहनत से कमाई है, करोड़ों लोग इसका पेपर देते हैं, लाखों लोग रनिंग करते हैं, हज़ारों लोगों को post मिलती है। लोगों को जो कहना हो मैं किसी का मुंह बंद नहीं कर सकता, लेकिन मैं फ़ेक बंदा नहीं हूँ। अभी भी अगर इतने वीडियोस देखने के बाद लोग कहते हैं कि आप इमोशन से खेलते हो, आप हम लोग को टॉर्चर कर रहे हो वगैरह वगैरह। मैं मैं ये नहीं कि मुझे उनकी बातों से प्रभाव पड़ा, लेकिन ये है कि मैं एक एक इंडिविजुअल बच्चे के कमेंट का रिप्लाई कर रहा कि अगर एक बच्चे को भी फ़ायदा हुआ मेरी वजह से तो मेरा यूट्यूब चैनल बनाना सफल हो गया। ठीक है, बहुत सारे बच्चों के डाउट क्लियर होते हैं, बहुत सारे बच्चों की मदद भी होती है। कुछ बच्चों के डाउट मैं सॉल्व नहीं कर पाता क्योंकि मुझे अभी उतनी नॉलेज नहीं है, मैं भी नॉलेज गेन कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ, है ना, मैं पूरा परफेक्ट नहीं हूँ हर चीज़ में। तो ये है। और मुझे मेरे आपको post जाननी थी तो मैं भी ट्रैक में indian railway में Trackman की post पे काम कर रहा हूँ, मेरे पास आईडी भी है, ठीक है। और मैं अगर आपको लगता है तो मैं कम्युनिटी में अपना पैनल भी शेयर कर दूंगा जिसमें केवल मेरा नाम है। डब्ल्यू सी आर की वेबसाइट खोलिए, 2018 में सत्तरवां पैनल देखिए, जो शायद अगस्त में आया था, 17 अगस्त 2022 की बात है, तो उसमें आपको अलग से अनिल सिंह राजपूत नेम मिल जाएगा। तो आपके दिल को ठंडक मिलेगी जो कहते हैं कि मैं फ़ेक बंदा हूँ, ठीक है, मैं फ़ेक बिल्कुल नहीं हूँ और ना मैं व्यूज़ के लिए वीडियो बनाता हूँ। मेरा प्राइमरी पर्पस पहले भी यही था कि मैं आप लोगों को मोटिवेट करूं, सही रास्ते पर ले जाऊं और ये बताऊं कि आप लोग समझते हैं ना कि ट्रैक Trackman की नौकरी बिल्कुल अच्छी नहीं है। सच्चाई ये है कि उसमें आपको अप्स एंड डाउन्स बहुत ज़्यादा आएंगे, आपको लगेगा कि कहाँ फंस गए वगैरह वगैरह। लेकिन ये जो मैं मोटिवेट आप लोगों को कर रहा हूँ कि आप लोग को माँ बाप के ऊपर डिपेंड ना होना पड़े या आप पैसों के लिए परेशान ना हो, कल के दिन किसी लड़की के साथ शादी हो तो वो परेशान ना रहे, इतना महंगाई का ज़माना है, फ्यूचर में पता नहीं गवर्नमेंट वैकेंसी आना बंद हो जाए, तो आप करते रहिए, इसके साथ तैयारी करिए, इसीलिए मैं मोटिवेट करता हूँ। और मैंने और इतना नॉलेज मुझे जब Trackman की post का है तो मैं Trackman की ही जॉब कर रहा हूँ ना। बहुत सारे भाई हैं जो जिनको पता है कि मैं Trackman हूँ, उन लोगों ने कभी भी इस चीज़ पर डिबेट नहीं करी। लेकिन आप लोग सोचते थे कि आ, मैं मतलब post नहीं बता रहा हूँ। एक भाई ने, एक भाई है इंडियन करके उसका नाम है, वो कहता है कि सर मुझे लगता है कि आप Trackman नहीं हैं। तो भाई मैं Trackman ही हूँ, लेकिन मैं अपनी जॉब के साथ अपने वर्क को रिलेट नहीं करता। यहाँ पर मैं टीचर ही हूँ और आपको नॉलेज दे रहा हूँ, और आपको अगर मेरा एक्सपीरियंस दिखता है, मेरा बताने का तरीका लगता है, तभी आप लोग मुझे सुनते हैं। ऐसे ही नहीं कि मैं कुछ भी बोल रहा हूँ और आप सुन लोग सुन रहे हैं। तो I hope आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। और आज का मैंने थंबनेल भी बुलेट पे मैं बैठा हूँ और साइड में लिखा है कि अनिल सर की post क्या है। तो आप, आप लोग पूछेंगे सर आपने बुलेट ली है, तो वो बुलेट मेरे बड़े भैया की है। और एक मैंने ब्लैक कलर की बुलेट पे फ़ोटो डाली थी तो वो मेरे चाचा के लड़के की है, वो इंडियन आर्मी में है। मेरे पास बुलेट नहीं है, मेरे पास खुद की तो कोई भी गाड़ी नहीं है, ठीक है। तो और मैं मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ, लेकिन इसके पहले मैं टीचर रहा हूँ और मैं मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, रीजनिंग सभी सब्जेक्ट पढ़ा लेता हूँ। बट अनफॉर्चुनेटली कुछ खुद की गलतियों की वजह से या फिर कुछ चीज़ें आपके हिसाब से ना होना, तो आपको वो मतलब मुझे अपना करियर एक पॉइंट पर गिव अप करना पड़ा। लेकिन अभी भी मैं पढ़ा लेता हूँ और उम्मीद है जल्दी मैं फिर से चीज़ों को पढ़ाना शुरू करूँगा। लेकिन अभी आप लोग मुझे रेलवे एम्प्लॉय की तरह सुनना पसंद करते हैं। और अगर मैं आपको ना बताता ना कि मैं रेलवे एम्प्लॉय हूँ तो आप लोगों को लगता पहले खुद कुछ कर फिर बता। ये ज़माना है, कितना भी आप नॉलेज शेयर कर दो, लोग वैल्यू करते हैं आपके पद की, आप कितने बड़े ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं वगैरह वगैरह। तो I hope आपको मेरा वीडियो क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो बढ़िया लगा तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए। चैनल पे नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद, बाय।